नमस्कार, मैं doctor हर्ष गोयल हूँ और आज मैं आपके साथ बात करूँगी Obesity या मोटापे के बारे में। तो सबसे पहले मोटापा होता क्यों है, इसका कारण क्या है और फिर उसके बाद homoeopathic Medicine मैं बताऊंगी, उसको लेकर के आप मोटापा कैसे दूर कर सकते हैं। अगर आपने मुझे अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दें और आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक का बटन दबा दें और comments section में आप comment कर सकते हैं। इसका कारण क्या होता है, अगर आपकी कैलोरी इनटेक आप उसको जितना बर्न करते हैं उससे ज़्यादा है तो ये मोटापा आपको आ सकता है। दूसरा कारण है आपका काम ऐसा है कि आपको ज़्यादा देर तक बैठना पड़ता है तो उससे भी मोटापा आ सकता है। बहुत बार ऐसा होता है जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं, उसकी वजह से हो सकता है। आपकी नींद पूरी नहीं होती है या आपको ज़्यादा नींद आती है, दोनों वजह से मोटापा आ सकता है। आपको अगर मेंटल stress है उसकी वजह से मोटापा हो सकता है और कभी-कभी स्मोकिंग सडनली छोड़ने की वजह से भी मोटापा आ जाता है, तो वो भी एक रीज़न हो सकता है। हाइपोथायराइडिज्म की वजह से भी मोटापा हो जाता है। मोटापे को दूर करने के लिए आपको मैं तीन homoeopathic Medicines बताती हूँ। एक है Calcarea Carb 1M, इसकी दो Drops आप वीक में एक बार bed time पर ले लें, सोने के टाइम पर ले लें और इसको आठ हफ्ते तक लेते रहें। मतलब अगर आपने मंडे को रात को ली है सोने से पहले तो नेक्स्ट मंडे को, और फिर इसी तरह आठ वीक्स तक आप मंडे को लेते रहें। दूसरी मेडिसिन है Phytolacca Berry Q। इसकी बीस Drops आप आधा कप पानी में डाल करके दिन में तीन बार सुबह, दोपहर को और शाम को लें और इसको तीन महीने तक आप लेते रहें। तीसरी मेडिसिन है Fucus Vesiculosus Q या फिर मदर टिंचर भी कहते हैं। इसकी बीस Drops आप दिन में तीन बार सुबह, दोपहर, शाम आधे कप पानी में डाल करके इसको भी लेते रहें। दोनों दवाइयों के बीच में आप पाँच मिनट का गैप रख सकते हैं। ये मेडिसिन्स आप लेंगे तो धीरे-धीरे आपका मोटापा कम हो जाएगा और बॉडी की जनरल फिटनेस के लिए तीस मिनट की ब्रिस्क वॉक या एक्सरसाइज अच्छी रहती है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक का बटन दबा दीजिए और अगर आपने Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दीजिए। comments section में आप comment भी कर सकते हैं। Thank you.